स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम लोग exercise 7.1 के क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए स्टूडेंट, हम लोग प्रश्नावली पर चलते हैं और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो स्टूडेंट, यहाँ पर आप लोग क्वेश्चन को देखिए, इसमें क्या कहा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को आप लोग देखिए, इसमें क्या कहा जा रहा है, निम्नलिखित का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर हमें क्वेश्चंस दिए गए हैं और इनमें हमें क्या निकालना है, अनुपात बताना। तो चलिए हम लोग अनुपात बताते हैं। देखिए, एक साइकिल की पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे की गति का एक स्कूटर की तीस किलोमीटर प्रति घंटे की गति से हमें क्या बताना है, इसका अनुपात बताना है। तो साइकिल की चाल क्या दी गई, देखिए पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा साइकिल की चाल हमें दी गई है। साइकिल की चाल क्या दी गई स्टूडेंट, पंद्रह किलोमीटर पर आवर, ठीक है। और जो स्कूटर है, स्कूटर की चाल दी गई है, स्कूटर की चाल हमें क्या दी गई है, स्कूटर की चाल दिया गया है तीस किलोमीटर पर आवर। साइकिल की चाल और स्कूटर की चाल का अनुपात क्या हो जाएगा, साइकिल की चाल तथा स्कूटर की चाल का अनुपात की चाल का अनुपात। देखिए स्टूडेंट, साइकिल की चाल का स्कूटर की चाल से अनुपात बताना है, क्या हो जाएगा, साइकिल की चाल, साइकिल की चाल और बटे में क्या हो जाएगा, स्कूटर की चाल, स्कूटर की चाल। तो साइकिल की चाल में कितना दिया गया, पंद्रह किलोमीटर पर आवर दिया गया है। और यहां से देखिए स्कूटर की चाल क्या दी गई है, तीस किलोमीटर पर आवर। अब यहां पर देखिए काट दीजिए, पंद्रह के पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, यहां पर हमारे पास क्या आ गया, एक बटे दो। तो इन दोनों के बीच में जो अनुपात है वो क्या आ गया है, जो साइकिल की चाल और जो स्कूटर की चाल है दोनों के बीच जो अनुपात है वो क्या आ गया है, एक अनुपाते दो। यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो स्टूडेंट इस तरीके से ये जो हमारा फर्स्ट नंबर था ए, इसको हमने सॉल्व किया। चलिए हम लोग बी नंबर पर चलते हैं और इसको सॉल्व करते हैं।
तो देखिए बी नंबर में हमें क्या दिया गया है, हमें पाँच मीटर का दस किलोमीटर से अनुपात निकालना है। तो पाँच मीटर का दस किलोमीटर से अनुपात लिख दीजिए, पाँच मीटर का दस किलोमीटर से अनुपात क्या हो जाएगा, पाँच मीटर बटे में दस किलोमीटर। अब स्टूडेंट ऐसे काट के आप एक बटे दो नहीं लिख सकते, क्योंकि यहाँ पर देखिए मीटर में किलोमीटर में है। या तो आप इसको किलोमीटर में चेंज कर लीजिए या तो आप इसको मीटर में चेंज कर लीजिए। चलिए मीटर में चेंज करते हैं। यहाँ पर हमारे पास पाँच मीटर है और यहाँ पर दस किलोमीटर है, ठीक है। एक किलोमीटर बराबर कितना मीटर होता है, एक हज़ार मीटर। हमारा एक किलोमीटर होता है वो बराबर होता है एक हज़ार मीटर के। तो यहाँ से देखिए अब ये भी किसमें हो गया, मीटर में। तो लिख दीजिए पाँच, देखिए पाँच से काट ही देते हैं यहाँ पर। देखिए पाँच एक के पाँच, पाँच दूनी दस और एक बटे कितना है दो गुणे एक हजार, तो दो गुणे एक हजार करेंगे कितना हो जाएगा दो हजार। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा एक बटे में दो हजार। और यहाँ से देखिए अगर हम अनुपात की बात करें तो पाँच मीटर का जो अनुपात है दस किलोमीटर से, वो हमारे पास क्या आ गया है, एक अनुपात दो हजार। थोड़ा इसको सही कर लीजिए आप। चलिए हम यहाँ पर लिख देते हैं पाँच मीटर का जो अनुपात है दस किलोमीटर से वो क्या आ गया है, एक अनुपाते दो हजार। यही स्टूडेंट हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। चलिए अब लोग इसके सी नंबर पर चलते हैं और देखते हैं सी नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। सी नंबर में हमें क्या बताना है, पचास पैसे का रुपया पाँच से अनुपात। पचास पैसे का, पचास पैसे का रुपया पाँच से अनुपात, तो क्या हो जाएगा स्टूडेंट, पचास पैसे का रुपया पाँच से, तो रुपया पाँच, यहाँ पर लिखिए रुपया पाँच। अब यहाँ पर देखिए पैसे में रुपए में है तो यूनिट इसका बराबर करना पड़ेगा। ये पैसे में है तो यहाँ पर ये जो लिखा है रुपया पाँच, इसको भी पैसे में करिए। एक रुपया बराबर कितना पैसा होता है स्टूडेंट, अगर हम लोग एक रुपए की बात करें तो एक रुपया हमारा सौ पैसे के बराबर होता है।
तो यहाँ पर पाँच रुपया किसके बराबर हो जाएगा? पाँच सौ पैसे के। तो यहाँ पर देखिए दोनों की यूनिट सेम हो गई है, काट दीजिए, देखिए क्या हो जाएगा, पाँच एक के पाँच और पाँच दहम पचास और एक जीरो इस जीरो से कट जाएगा। और यहाँ पर देखिए हमारे पास क्या आ गया, एक बटे में दस। पचास पैसे का हमें अनुपात बताना है रुपया पाँच से। तो यहाँ पर क्या हो गया, अनुपात देख लीजिए क्या हो गया, एक बटे दस, यानी कि एक अनुपात दस लिख दीजिए। पचास पैसे का जो अनुपात है रुपया पाँच से वो क्या है, एक अनुपाते दस है। यही स्टूडेंट हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। तो स्टूडेंट आप लोग क्वेश्चन को देखिए, अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो को देखिए, इसमें क्या कहा जा रहा है, इसको पढ़िए, इसको पढ़िए। क्वेश्चन नंबर दो में देखिए क्या कहा जा रहा है, निम्नलिखित अनुपातों को प्रतिशत में परिवर्तित कीजिए। तो स्टूडेंट यहाँ पर हमें क्या करना है, जो हमें अनुपात दिए गए हैं इन अनुपातों को हमें प्रतिशत में क्या करना है, परिवर्तित करना है। तो ए नंबर को चलिए हम परिवर्तित करते हैं। ए हमें क्या दिया गया, देखिए तीन अनुपाते चार दिया गया है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, तीन बटे में चार। तो यहाँ पर ये क्या बन गई, भिन्न। अगर आप समझिए, अगर हमारे पास इस तरीके से अनुपात में दिया गया है तो इसको भिन्न के रूप में हम लिख सकते हैं, ठीक है। अगर भिन्न के रूप में लिखा गया है तो इसको हम अनुपात के रूप में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर ध्यान से देखिए आप लोग, अब देखिए इसको हमने तीन बटे चार लिखा, अब ए हमारी क्या हो गई, भिन्न हो गई। तो तीन बटे चार को हमें क्या करना, प्रतिशत में बदलना है। तो भिन्न को जब हमें प्रतिशत में बदलना होता तो हम सौ से मल्टीप्लाई कर देते। लिखिए सौ से गुणा करने पर, सौ से गुणा करने पर, तो यहाँ पर जो तीन बटे चार है, तीन बटे चार को आप सौ से मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो आएगा हमें प्रतिशत में मिलेगा। चार से काटिए, चार एक के चार, चार पच्चीस में कितना हो जाएगा सौ, और पच्चीस को तीन से मल्टीप्लाई करें क्या हो जाएगा पचहत्तर प्रतिशत। तो यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। चलिए हम लोग इस बी नंबर पर चलते हैं और देखते हैं बी नंबर का सोल्यूशन क्या होगा। बी नंबर में हमें क्या अनुपात दिया गया, दो अनुपाते तीन, ठीक है। क्या दिया गया, दो अनुपाते तीन। इसको हम क्या लिख सकते हैं, दो बटे में तीन, और इसका हमें प्रतिशत में इसको चेंज करना, लिखिए सौ से गुणा करने पर। अगर हमें कोई भिन्न दिया गया उसे प्रतिशत में बदलना है तो इसके लिए हम सौ से गुणा करते हैं। लिखिए सौ से गुणा करने पर तो सौ से आप गुणा कर दीजिए, तो दो बटे तीन को सौ से मल्टीप्लाई करिए, दो बटे तीन इंटू में क्या हो जाएगा सौ। अब यहाँ पर देखिए दो गुणे सौ करेंगे तो दो सौ हो जाएगा, दो सौ बटे में तीन, तीन से पूरी तरीके से कटेगा नहीं लेकिन फिर भी हम काटते हैं। काटिए इसको, देखिए क्या हो जाएगा, तीन छक अठारह, तीन छक अठारह दो बीस, यहाँ पर हो गया बीस, फिर कितनी जाएगा तीन छक अठारह दो बीस बटे में तीन, तो हमारे पास क्या आ गया छियासठ सही दो बटे तीन प्रतिशत। और स्टूडेंट यही हमारा क्या हो गया आंसर हो गया। चलिए अब लोग थर्ड नंबर पर चलते हैं और देखते हैं थर्ड नंबर का सोल्यूशन क्या होगा। देखिए हमने इसके ए नंबर को हल किया, इसमें पचहत्तर परसेंट प्रतिशत आया। बी नंबर को हमने सॉल्व किया, हमारे पास छियासठ सही दो बटे तीन प्रतिशत आया। चलिए अब हम लोग इस क्वेश्चन नंबर तीन पर चलते हैं और देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट आप लोग क्वेश्चन को पढ़िए और देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है। पच्चीस विद्यार्थियों में से बहत्तर प्रतिशत विद्यार्थी गणित में रुचि रखते हैं। कितने प्रतिशत? बहत्तर प्रतिशत विद्यार्थी गणित में रुचि रखते हैं। कितने प्रतिशत विद्यार्थी गणित में रुचि नहीं रखते हैं? तो पच्चीस विद्यार्थी में से बहत्तर प्रतिशत गणित में रुचि रख रहे हैं, तो भैया हमारे पास कितना प्रतिशत होता है? सौ प्रतिशत होता है, ठीक है। सौ में से बहत्तर प्रतिशत लोग जो है गणित पसंद करते हैं, तो सौ में से बहत्तर घटा देंगे, जितना आएगा वही बच्चे उतने हो जाएंगे जो गणित में रुचि नहीं रखते। तो हमारे पास कितना आ गया? अट्ठाईस प्रतिशत। लिख लीजिए, अट्ठाईस प्रतिशत बच्चे गणित पसंद नहीं करते हैं। चलिए विधिवत लिख देते हैं सॉल्यूशन। बहत्तर प्रतिशत गणित में रुचि रखते हैं, गणित में रुचि रखने वाले विद्यार्थियों का प्रतिशत, रखने वाले विद्यार्थियों का प्रतिशत हमें दिया गया है, और कितना दिया गया स्टूडेंट? हमें दिया गया बहत्तर प्रतिशत ऐसे बच्चे हैं जो गणित में इंटरेस्ट रखते हैं, गणित विषय को पसंद करते हैं। तो लिख दीजिए गणित में रुचि ना रखने वाले विद्यार्थियों का प्रतिशत, गणित में रुचि ना रखने वाले विद्यार्थियों का प्रतिशत। देखिए हमारे पास पूरा सौ प्रतिशत होता है, सौ प्रतिशत में से बहत्तर प्रतिशत लोग गणित को पसंद नहीं करते हैं। आप समझिए सौ लोग हैं जिनमें से बहत्तर लोग गणित पसंद नहीं करते हैं। कितने लोग पसंद कर रहे हैं? अट्ठाईस लोग, यानी कि अट्ठाईस प्रतिशत। तो यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। मैं बच्चों की संख्या नहीं बतानी स्टूडेंट, हमें केवल यहाँ पर प्रतिशत में ही बतानी है। तो इसको हमने सॉल्व कर लिया है। चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन नंबर चार को आप लोग ध्यान से देखिए, इसमें क्या कहा जा रहा है। देखिए इसमें कहा जा रहा है एक फुटबॉल टीम ने कुल जितने मैच खेले उनमें से दस में जीत हासिल करी। जितने भी मैच उन्होंने खेले हैं उनमें से दस जीत हासिल करी है। यदि उनकी जीत का प्रतिशत चालीस था तो उस टीम ने कुल कितने मैच खेले, ठीक है, हमें बताना। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं और देखते हैं हमारा सॉल्यूशन क्या होगा। तो उस टीम ने कुल कितने मैच खेले मान लेते हैं, मानना क्या स्टूडेंट आप लोग वैसे ही बता सकते हो। देखिए एक फुटबॉल टीम ने कुल जितने मैच खेले उनमें से दस मैच जीते हैं, ठीक, कितने मैच जीते, दस मैच में जीत हासिल की है। यदि उनकी जीत का प्रतिशत चालीस था, यानी कि ये जो दस मैच है, दस उन्होंने मैच जीते हैं ना, तो ये जो दस मैच है इन्होंने जीता है और हमें जीत का प्रतिशत दिया है, तो दस मैच हमारा किसके बराबर है, चालीस प्रतिशत। ये जीते वाले मैच है, ठीक है। अब यहाँ से देखिए हम लोग एक प्रतिशत का मान निकाल सकते हैं यहाँ से, यहाँ से एक प्रतिशत का मान क्या हो जाएगा, देखिए इस जीरो से इसको काट देंगे तो यहाँ पर हमारे पास एक प्रतिशत बराबर हो जाएगा एक बटे चार, यही बात हो गई। अब हमें कुल कितने मैच उन्होंने खेले हैं, अब यानी कि हमें सौ प्रतिशत का मान चाहिए। क्या चाहिए, सौ प्रतिशत का मान चाहिए। तो इसको सौ से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देंगे, तो गुणा कर दीजिए सौ से, लिखिए सौ से गुणा करने पर, सौ से गुणा करने पर, गुणा करने पर, तो सौ से मल्टीप्लाई कर दीजिए स्टूडेंट, यहाँ पर क्या हो जाएगा, सौ प्रतिशत का मान हमें मिल जाएगा। हमें सौ प्रतिशत का मान ही चाहिए, यानी कि कुल कितने मैच खेले हैं वही मैच चाहिए ना। तो सौ से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पर है एक बटे चार, सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो चार एक के चार, चार पच्चीस में सौ। तो हमारे पास कितने मैच आ गए, देखिए कुल उन्होंने पच्चीस मैच खेले थे और पच्चीस में से कितने मैच जीते, दस जीते हैं, यानी कि पंद्रह मैच हारे हैं। तो यहाँ पर यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो लिखिए अतः उस टीम ने कुल पच्चीस मैच खेले। तो इस तरीके के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए स्टूडेंट आपको थोड़ा सा दिमाग का इस्तेमाल करना पड़ सकता है। अतः लिखिए, अतः उस टीम ने कुल पच्चीस मैच खेले। कितने मैच खेले? पच्चीस मैच खेले। भाई एक बार आप लोग इसको फिर से समझ लो। यहाँ पर देखिए दस में जीत हासिल की और यहाँ पर हमें जीत का प्रतिशत दिया गया है, ठीक है। दस में जीत हासिल किए हैं और जीत का प्रतिशत दिया है, तो यहाँ से जो दस मैच है वो चालीस प्रतिशत के बराबर हो जाएगा और इसी को लेकर के हमने यहाँ पर हल कर दिया। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। तो स्टूडेंट आप लोग क्वेश्चन नंबर पाँच को देखिए, इसमें क्या कहा जा रहा है। अब देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, यदि चमेली के पास अपने धन का पचहत्तर प्रतिशत खर्च करने के बाद, देखिए चमेली के पास समझिए कुछ धन थे और हम आपको समझाने के लिए मान रहे हैं उसके पास सौ रुपया था, ठीक है, सौ का पचहत्तर प्रतिशत उन्होंने खर्चा कर दिया, तो सौ का पचहत्तर प्रतिशत क्या हो जाएगा, पचहत्तर रुपए समझिए उन्होंने खर्चा कर दिया। भाई सौ में से जब व्यक्ति ने पचहत्तर खर्चा कर दिया तो बचा कितना, पच्चीस बचा है। और यहाँ पर देखिए इन्होंने कितना बचाया है, खर्च करने के बाद छह सौ रुपये बचे, तो यहाँ पर ये जो हमारा पच्चीस है ये बराबर हो जाएगा छह सौ के, ठीक है। और यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, पच्चीस से काट दीजिए तो एक हमारा किसके बराबर हो जाएगा, एक देखिए किसके बराबर हो जाएगा, पच्चीस दूनी पचास, दस साठ ये हो गया सौ और पच्चीस चौके सौ, एक बराबर हमारा चौबीस के हो गया। अब देखिए मैं बताना क्या है, उसके पास शुरू में कुल कितने रुपए थे, तो देखिए एक बराबर चौबीस हो गया है, ये है शुरू के रुपए, तो इस सौ को चौबीस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो चमेली के पास शुरुआत में जितने पैसे थे हमें मिल जाएंगे। तो चौबीस शून्य शून्य, चौबीस शून्य शून्य, चौबीस इक्के चौबीस, यानी कि चौबीस सौ रुपये। तो स्टूडेंट देखिए हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया और हमारा क्या हो गया, यही आंसर हो गया, ठीक है। चलिए ये तो हमारा प्राइमरी मेथड। अब आप यहाँ पर ध्यान से देखिए, यदि चमेली के पास अपने धन का पचहत्तर प्रतिशत खर्च करने खर्च करने के बाद रुपया छह सौ बचे। अब देखिए उन्होंने पचहत्तर प्रतिशत खर्च कर दिया तो बचा कितना, यहाँ से पच्चीस प्रतिशत बचा है और इन्होंने कितने रुपए बचाए हैं, छह सौ। तो यहाँ से जो हमारा पच्चीस प्रतिशत है वो बराबर हो जाएगा किसके, छह सौ के। आप लोग समझ रहे होंगे ये जो पच्चीस प्रतिशत इन्होंने यहाँ से बचाया है, यहाँ पर पचहत्तर प्रतिशत है ना, तो पच्चीस प्रतिशत बचाया है और यहाँ पर पैसा इन्होंने कितना बचाया, छह सौ। तो ये जो छह सौ है वो पच्चीस प्रतिशत के बराबर है। तो हमें सौ प्रतिशत का मान चाहिए, तो सौ प्रतिशत का मान निकालने के लिए क्या करेंगे, इसको चार से मल्टीप्लाई कर देंगे। लिखिए चार से गुणा करने पर, गुणा करने पर, तो चार से गुणा करेंगे स्टूडेंट हमें सौ प्रतिशत का मान मिल जाएगा, यानी कि उसके पास कितना धन था हमें वो धन मिल जाएगा शुरुआत में।
तो सौ से मल्टीप्लाई कर दीजिए, पच्चीस को हमने चार से मल्टीप्लाई किया, पच्चीस चौका हो गया सौ, और यहाँ पर छः सौ को चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो छः चौक क्या हो जाएगा चौबीस, चार शून्य शून्य चार शून्य शून्य चार छः चौबीस। देखिए आपको दोनों में से जो भी मेथड पसंद आए आप लोग उस मेथड से सॉल्व करना। आपको ए पसंद आए तो आप इससे सॉल्व कर सकते हो और ए वाला मेथड पसंद आए आप इससे सॉल्व कर सकते हो। तो चलिए स्टूडेंट अब हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। तो स्टूडेंट आप लोग क्वेश्चन नंबर छः को देखिए, इसमें क्या कहा जा रहा है इसको पढ़िए और हल करने का प्रयास कीजिए। देखिए यदि किसी शहर में साठ प्रतिशत व्यक्ति क्रिकेट पसंद करते हैं, कितने प्रतिशत व्यक्ति क्रिकेट पसंद करते हैं? साठ प्रतिशत व्यक्ति। लिखते चलिए, क्रिकेट पसंद करने वाले व्यक्ति का प्रतिशत, क्रिकेट पसंद करने वाले करने वाले व्यक्ति का प्रतिशत। कितने प्रतिशत लोग पसंद कर रहे हैं स्टूडेंट? हमें दिया है सिक्सटी प्रतिशत। अब आगे देखिए, तीस प्रतिशत फुटबॉल पसंद करते हैं, तो फुटबॉल पसंद करने वाले, फुटबॉल पसंद करने वाले व्यक्ति का प्रतिशत हमें कितना दिया है? थर्टी प्रतिशत। थर्टी परसेंट लोग क्या पसंद करते हैं? फुटबॉल। आगे देखिए, शेष अन्य खेल पसंद करते हैं, तो अन्य खेल पसंद करने वाले व्यक्तियों का प्रतिशत क्या हो जाएगा? अन्य खेल पसंद करने वाले व्यक्तियों का प्रतिशत, पसंद करने वाले व्यक्ति का प्रतिशत। स्टूडेंट देखिए, हमारे पास पूरा कितना प्रतिशत होता है? सौ प्रतिशत होता है। सौ में से साठ प्रतिशत क्रिकेट पसंद करते हैं, तीस प्रतिशत फुटबॉल। अब बचा कितना? साठ तीस नब्बे तो हो गया, दस प्रतिशत बच रहा है, और यही वो दस प्रतिशत लोग हैं जो दूसरे खेलों को पसंद करते हैं। तो ऐसे हमने निकाल लिया। कैसे निकाला समझ गए? हमारे पास पूरा सौ प्रतिशत होता है, जिसमें से साठ क्रिकेट पसंद करते हैं, तीस फुटबॉल, और शेष अन्य अन्य पसंद करते हैं अन्य खेल को। तो साठ तीस नब्बे, सौ में से नब्बे घटा हमारे पास दस प्रतिशत आ गया। अब आगे देखिए, तो ज्ञात कीजिए कि कितने प्रतिशत अन्य व्यक्ति अन्य खेल पसंद करते हैं यदि कुल व्यक्ति पचास लाख है। यहाँ पर ध्यान से देखिए, तो ज्ञात कीजिए कि कितने प्रतिशत व्यक्ति अन्य खेल पसंद करते हैं। तो अन्य खेल पसंद करने वाले व्यक्तियों का प्रतिशत क्या आ गया? दस प्रतिशत। इसको हमने निकाल लिया है। आगे देखिए, यदि कुल व्यक्ति पचास लाख है, यानी कि क्रिकेट वाले, फुटबॉल वाले और अन्य को मिला लें तो हमारे पास कितने व्यक्ति हैं? पचास लाख। तो देखिए कुल व्यक्ति कितने दिए हैं? पचास लाख।
कुल व्यक्ति पचास लाख। और ये जो स्टूडेंट आप पचास लाख देख रहे हो, ये हमारा किसके बराबर है? सौ प्रतिशत का मान यही है पचास लाख। तो यहाँ से लिख लीजिए जो हमारा सौ प्रतिशत है वो बराबर है पचास लाख के। तो देख लीजिए, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, ठीक है। इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, पचास लाख हो गए। तो सौ प्रतिशत का मान यहाँ से आ गया। एक प्रतिशत का मान क्या हो जाएगा? यहाँ से देखिए, एक प्रतिशत का मान क्या आ गया? इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार। एक प्रतिशत का मान हमारे पास पचास हजार आ गया है। अब यहाँ से स्टूडेंट आप लोग ध्यान से देखिए, हमें क्या क्या बताना। तो प्रत्येक प्रकार के खेल को पसंद करने वाले व्यक्तियों की यथार्थ संख्या ज्ञात कीजिए। लिखिए, क्रिकेट पसंद करने वाले व्यक्ति की संख्या। लिखिए, क्रिकेट पसंद करने वाले व्यक्ति की संख्या, क्रिकेट पसंद करने वाले व्यक्ति की संख्या। तो देखिए स्टूडेंट, क्रिकेट कितने लोग पसंद कर रहे हैं? सिक्सटी प्रतिशत, साठ प्रतिशत लोग क्रिकेट पसंद कर रहे हैं और एक प्रतिशत का मान कितना है? पचास हजार। तो साठ प्रतिशत लोग पसंद कर रहे हैं और एक प्रतिशत का मान कितना है? पचास हजार। ठीक है, आप इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो हमने मल्टीप्लाई किया, देखिए क्या हो जाएगा, छः पंचे तीस। ठीक है, छः पंचे तीस कितना शून्य, एक दो तीन चार पाँच शून्य लगा दीजिए, एक दो तीन चार पाँच, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख। तो स्टूडेंट यहाँ से आप लोग देख सकते हैं जो क्रिकेट पसंद करने वाले व्यक्ति हैं उनकी संख्या हमारे पास क्या आ गई है, तीस लाख। ठीक है, अब तीस लाख आ गई। चलिए अब हमें क्या निकालना है, फुटबॉल पसंद करने वाले व्यक्तियों की यथार्थ संख्या। तो लिख दीजिए, फुटबॉल पसंद करने वाले व्यक्ति की संख्या क्या हो जाएगी। देखिए फुटबॉल कितने लोग पसंद करें, थर्टी प्रतिशत, और एक प्रतिशत का मान पचास हजार है तो थर्टी गुणे पचास कर देंगे तो हमें फुट पचास हजार कर देंगे तो हमें फुटबॉल पसंद करने वाले व्यक्तियों की संख्या मिल जाएगी।
तो देखिए तीन गुणे पाँच करेंगे क्या हो जाएगा? पंद्रह। कितना ज़ीरो है? एक। पाँच ज़ीरो है एक, दो, तीन, चार, पाँच। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख। कितने लाख लोग हो गए? पंद्रह लाख लोग क्या पसंद कर रहे हैं? फुटबॉल। तो देखिए इस तरीके से हमारे पास आ गया। चलिए अब हमें शेष अन्य खेल वाले को बताना है। तो अन्य खेल पसंद करने वाले कितने व्यक्ति हैं? दस प्रतिशत। देखिए अन्य खेल, अन्य खेल, अन्य खेल पसंद करने वाले व्यक्तियों की संख्या क्या हो जाएगी? देखिए दस प्रतिशत लोग हैं और एक प्रतिशत का मान पचास हजार है, तो कितना आ जाएगा? पाँच एक के पाँच और पाँच जीरो लगा दीजिए यहाँ पर, तीन चार पाँच, कितना हो गया? पाँच लाख। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, पाँच लाख लोग ऐसे हैं जो अन्य खेलों को पसंद करते हैं। तो स्टूडेंट आप लोग देख सकते हैं हमारे पास आंसर क्या आ गया। देखिए क्रिकेट पसंद करने वाले की संख्या बतानी थी तो वो तीस लाख है, फुटबॉल वाले की संख्या पंद्रह लाख है और अन्य खेल वाले की जो संख्या है वो फाइव लाख है। तो स्टूडेंट यहाँ पर और आगे हमें अन्य खेल वाले का प्रतिशत बताना था, तो ये भी हमारे पास क्या है? दस प्रतिशत। आप लोग लिख लीजिए। अतः अन्य खेल पसंद करने वाले व्यक्तियों का प्रतिशत दस है, क्रिकेट पसंद करने वाले व्यक्तियों का प्रतिशत ती-, संख्या तीस लाख है, फुटबॉल पसंद करने वाले व्यक्तियों की संख्या पंद्रह लाख है तथा अन्य खेल को पसंद करने वाले व्यक्तियों की संख्या पाँच लाख है। तो स्टूडेंट इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर ये जो हमारी प्रश्नावली थी, हमने इस प्रश्नावली के सारे सवालों को सॉल्व कर लिया है। तो चलिए स्टूडेंट आप लोग पढ़ते रहिए। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए स्टूडेंट आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.